आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपने वीडियो देखा ही है, डेफिनेटली देखा ही होगा। आ, मैं आपको एक, एक दो चीज़ें बताना चाहता हूं, ठीक है, कि सबसे पहले तो ये जो हुआ है ये Lucknow में हुआ है और मैं भी Lucknow में रहता हूँ। हजरतगंज एरिया जो Lucknow का दिल माना जाता है, जैसे कि सीपी दिल्ली का दिल माना जाता है, वैसे Lucknow का दिल है हजरतगंज। आगे आप जाएंगे तो साहू सिनेमास पड़ता है, वहीं पे ही ये 15 सेकंड की क्लिप जो है वो पूरी सोशल मीडिया पे viral हो रही है। दो तीन चीज़ें मैं आपको भारत के कानून के बारे में बताऊंगा। अ, जैसे ये क्लिप viral हुई, Lucknow Police, Lucknow Police कमिश्नर ने तुरंत बोला कि इनको पकड़ा जाएगा और इनको छोड़ा नहीं जाएगा। क्यों छोड़ा नहीं जाएगा? ये बहुत ही डेंजरस है। फूहड़ता में, ये मैं अपनी तरफ से ऐड कर रहा हूं, फूहड़ता और एक एफेक्शन में फर्क होता है, ठीक है। सबसे पहले तो कमिश्नर ने भी यही बोला कि ये मोटर व्हीकल्स एक्ट के अंडर भी आता है। आप एक बात बताओ, आप गाड़ी पे हो, अगल-बगल लोग चल रहे हैं, एक इंसान गाड़ी चला रहा है और एक लड़की जो है वो उसके ऑपोजिट में इस तरीके की हरकतें कर रही है। कितना डेंजरस है ये। हल्का सा कुछ भी हुआ, आप तो मरोगे ही मरोगे, दूसरों को भी ले डूबेगा। हम तो डूबेंगे ही सनम, तुमको भी ले डूबेंगे, है कि नहीं? ये चीज है। तो सबसे पहली बात तो ये मोटर व्हीकल अंडर एक्ट के तहत आता है कि इनके ऊपर भयानक जुर्माना लगेगा, लाइसेंस से लेकर गाड़ी के पेपर्स से लेकर, और हेलमेट भी नहीं पहना था, है ना। हजरतगंज बहुत ही बड़ा एरिया यहाँ का, और समझिए कि आप हेलमेट की बात कर रहे हैं, अगर आप उल्टी साइड भी हल्का सा मुड़ गए तो आपके ऊपर चालान हो जाता है। यहां पे हेलमेट भी नहीं पहना था। पुलिस लगातार इस एरिया में रहती है, तो एक पुलिस पे हो सकता है आगे जाके, लेकिन क्योंकि कमिश्नर ने ये साफ कर दिया कि पकड़े तो गए नहीं है, हम और भी सीसीटीवी फुटेज जो है वो देख रहे हैं, है ना। तो अगर पुलिस होती तो पकड़ ही लेती। फिर यहां पे किसी ने शूट करके ये डाल दिया, तो हेलमेट भी नहीं दोनों ने पहना है, और जिस तरीके से ये बैठे हैं बहुत डेंजरस हो सकता था, एक्सीडेंट तक हो सकता था, और उसकी जिम्मेदारी कौन लेता। दूसरा पॉइंट ऑब्सीनिटी एक्ट के अंडर आता है। अब ऑब्सीनिटी एक्ट इतना हो गया है दोस्तों, इसको रट लीजिए, जीएस पेपर 2 में सवाल आना ही आना है। सेक्शन 294, कोई भी अगर आपने ऐसा कृत्य किया, कोई भी ऐसा गाना या कुछ भी ऐसा मटेरियल आप डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं जो दूसरों को प्रॉब्लम कर रहा है, साथ ही साथ पब्लिकली किसिंग भी इसके अंदर आता है, ठीक है। देखिए ऑब्सीनिटी, सुप्रीम कोर्ट ने साफ बोला है कि हम ऑब्सीनिटी को प्रॉपर तरीके से डिफाइन नहीं कर सकते।
और इसीलिए ये डिपेंड करता है case to case. But publicly display of affection, इसमें अगर आप किसी को गले भी लगा रहे हैं, किसी को किस कर रहे हैं, तो भारतीय कानून इसकी इजाजत नहीं देता। या आईपीसी के सेक्शन 294 के तहत आपको सजा मिलेगी, बिल्कुल। तो भारतीय कानून इस पे बात करता है publicly display of affection, but again इस पे कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन क्या है कि मान लो कि अगर कोई माता जी हैं, मम्मी है, मदर है, वो अपने बच्चे को किस कर रही है, तो क्या वो इसके अंडर आएगा? तो यहां पे भी कोर्ट बोलता है कि भाई ये डिपेंड करेगा। अगर आसपास के लोग प्रॉब्लम में हैं, अगर आसपास के लोगों को दिक्कत हो रही है, आप आओ और किस करने लगो या ऐसी अश्लील हरकत करने लगो कि आसपास के लोग अनकंफर्टेबल फील करेंगे, तो वो इसके अंडर आएगा और वो फिर पब्लिक डिस्प्ले अफेक्शन के अंडर आएगा और उसके तहत सजा मिलेगी। वीडियो बहुत तेजी से वायरल हो रहा है। यंग ही हैं ये, 17, 18, 19 साल के ही होंगे, हो सकता है ना भी हो, बट अभी फिलहाल वीडियो में तो यही दिख रहा है। लोग व्यूज के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं आजकल, ठीक है। एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस तरीके की हरकतें जो हैं वो ना ही करें, बिल्कुल भी मत करिएगा। इंस्टा पे रील्स बनाने के लिए या कुछ ऐसा एडवेंचर करने के लिए, क्योंकि इसके रेपरकशंस जो हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। आपने तो कर दिया, 15 सेकंड का ही काम था ये, लेकिन अब इनको जो झेलना पड़ेगा फिर वो पता चलेगा, और फिर इससे दूसरों को भी खतरा है। इस तरीके से गाड़ी पे आप उल्टा लटक के ये कर रहे हो, ये दूसरे के लिए भी बहुत डेंजरस है। तो मोटर व्हीकल्स एक्ट के तहत आता है, इसीलिए जितनी तेजी से ये वायरल हुआ उतनी ही तेजी से पुलिस ने कार्रवाई भी की। एफेक्शन होना चाहिए बट पब्लिक प्लेसेस पे एक लिमिट होनी चाहिए, ठीक है, इससे ज्यादा फिर प्रॉब्लम क्रिएट करता है, ठीक है। तो I hope ये चीज आप समझे होंगे। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off. Comment box में आपको बता, आप मुझे बताएं कि आपको क्या लगता है, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार। सबसे पहली बात तो ये है यार कि इतने लोग देखते हैं लेकिन 60 टू 70% लोग सब्सक्राइब ही नहीं करते हैं, तो सब्सक्राइब कर दो यार, कितना एक सेकंड लगेगा, फटाक से सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ और जबरदस्त लेक्चर्स हम लाते हैं, उसका फायदा उठाओ। Thank you so much.